हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे चैनल Chatpate by rachna में। आज हम बनाएंगे corn flour, या आप इसे corn starch भी बोलते हो। हमेशा हमें इसकी ज़रूरत किचन में पड़ती रहती है। मार्केट में आता है लेकिन वो preservative से भरा होता है जो कि हेल्दी नहीं होता है। तो आज हम फटाफट से घर में बहुत ही हेल्दी बिना preservative के corn starch बनाएंगे। इसके लिए हमें सिर्फ और सिर्फ दो भुट्टा यानी कि मकई चाहिए। मकई आप कोई सा भी ले सकते हो, स्वीट कॉर्न भी, कोई भी कॉर्न ले सकते हो। तो यहाँ पे मैंने लिया हुआ है दो मकई, इसे मैंने तोड़ दिया। अब हमें इसके जो दाने हैं इन्हें अलग कर देना है। तो बहुत ही आसानी से दाने अलग हो जाएंगे। सारे दाने को हमने मकई से अलग कर लेना है। यहाँ पे सारे दाने अलग हो गए, बढ़िया से निकल आए हैं। इस रेसिपी के लिए आपको सिर्फ और सिर्फ दो ही भुट्टे की ज़रूरत पड़ेगी। अब देखिए, अब मैंने इसे क्या किया कि एक बड़े से बर्तन में सभी दानों को हम ट्रांसफ़र कर देंगे। तो ध्यान रहे कि थोड़ा बर्तन गहरा रहना चाहिए और थोड़ा बड़ा रहना चाहिए। अब दानों में हमने डाल दिया पानी, और पानी डाल के दो तीन बार हम इसे अच्छे से साफ़ कर लेंगे। जो ऊपर की परत है ना गंदगी, वो अच्छे से निकल आएगी। यहाँ मैंने भुट्टे को बहुत ही बढ़िया से साफ़ कर लिया दो तीन पानी से। अब मैं इसे ढक के रख रही हूँ साइड में छः से सात घंटे के लिए, या फिर आप इसे रात भर के लिए भी रख सकते हो। यहाँ देखिए सुबह हो गई है और मैं आपको दिखाती हूँ कि भुट्टे के दाने बहुत ही अच्छे फूल चुके हैं, बड़े हो चुके हैं। तो मैं इसे ट्रांसफ़र कर रही हूँ मिक्सी की जार में। मैंने यहाँ पे बड़ा वाला जार लिया है ताकि एक बार में ज़्यादा से ज़्यादा मकई को हम ग्राइंड कर सकें। साथ ही में मैं डाल रही हूँ पानी। पानी हमें जितना मकई लिया है ना, उससे थोड़ा ज़्यादा पानी चाहिए हमने। यहाँ एकदम पतला और बहुत ही बारीक सा पेस्ट मैंने तैयार कर लिया है। अब मैं इसे ट्रांसफ़र करूँगी बड़े से बर्तन में। बर्तन के ऊपर बड़ा वाला छन्नी आप लगा सकते हो या आप महीन महीन वाली छन्नी भी लगा सकते हो। अब इसे हम ट्रांसफ़र करके इसे हम छान लेंगे। छानना बहुत ज़रूरी है, ये मोस्ट इम्पॉर्टेंट पार्ट है इस वीडियो का। अब इसमें मैं साफ़ पानी डालकर और जितने भी स्टार्च है ना इसमें, वो सारे छान लेती हूँ। तो जब तक कि वाइट वाला पानी ख़त्म ना हो तब तक हमें इसमें सब साफ़ पानी डाल के और छानना पड़ेगा। ये देखिए मैंने छान लिया और इसको हम रख देते हैं अलग। आप इसे यूज़ कर सकते हो रोटी बनाने में। यहाँ देखिए सारे पानी मैंने यहाँ पे इकट्ठा कर लिया। अब क्या करेंगे कि हम इस पानी को रखेंगे रेस्ट पे। दो से तीन घंटे के लिए हम इस पानी को रख देंगे। किचन के किसी भी कोने में आप रख सकते हो। मैं मिलती हूँ आपसे दो घंटे के बाद। ये देखिए दो घंटे के बाद जितना भी स्टार्च है ना वो तली में बैठ गया और जो एक्सेस पानी है वो ऊपर आ गया। तो इस पानी को ना हम निकाल लेंगे। किसी भी बर्तन में आप पानी को निकाल लीजिए। अब ये पानी हमारे किसी भी काम का नहीं रहा। दोस्तों बहुत ही इजी स्टेप्स है और कितना आसान है और कितनी अच्छी चीज़ें हमें मिल जाएंगी घर बैठे बैठे। लास्ट लास्ट तक जो भी पानी हो आप उसे निकाल लीजिए। <coughs> अब एक बड़े से थाली में मैं इसे निकाल रही हूँ। पतला परत हमने बनाना है। आप चाहें तो दो तीन थाली में भी डाल सकते हो, जब तक कि पतला परत ना हो, क्योंकि अगर पतला होगा तो फिर ये सूखने में इसे जल्दी कम टाइम लगेगा। ये मैंने फैला दिया। अब मैं इसे रख रही हूँ धूप में, बहुत अच्छी धूप है तो ये सूख जाएगा दिन भर में। ये देखिए शाम का टाइम हो गया और मैंने छत से इसे ले आया। ये सूखने के बाद ना इसमें थोड़े से क्रैक्स पड़ जाते हैं, तो चम्मच से इसे आप अच्छे से निकाल लीजिए। और अब निकलने के बाद हम इसे दोबारा से ग्राइंड करते हैं ताकि जो भी थोड़ा बहुत इवन हो जाए, इसका टेक्सचर है ना वो बहुत ही अच्छा फ्लोर के सॉरी फ्लावर के फॉर्म में आ जाए। तो ये मैंने यहाँ पे इसका ढक्कन लगाया और हम इसे बहुत ही महीन पीस लेंगे। यहाँ देखिए बिल्कुल बाज़ार से भी अच्छा corn flour या corn starch हमारा बन के तैयार है। बस कुछ ही स्टेप्स में ये बन गया। और ये देखिए अगर आपको लगे कि थोड़ा सा भी टेक्सचर इसका दरदरा है तो आप इसे एक बार छन्नी से छान लें। लेकिन यहाँ पे मेरा जो corn starch है वो बहुत ही फाइन बना है तो मैं इसे नहीं छान रही हूँ। तो है ना कितना इजी बनाना है इसे। तो आप इसे बना करके एक साल तक के लिए स्टोर कर सकते हो। हाँ, एक इम्पॉर्टेंट बात, जितना अच्छे से ये सूखेगा उतना ही इसकी सेल्फ लाइफ बढ़ जाएगी। तो इसे सुखाने में कंजूसी नहीं करें, सुखाना बहुत ज़रूरी है। बिना preservative के एयर टाइट कंटेनर में आप इसे स्टोर कर लीजिए। और देखिए दो भुट्टे में एक कटोरी और थोड़ा सा मिक्सर जार में बचा हुआ ही है, अभी इतना हो गया। तो जैसे हम मार्केट में ख़रीदते हैं महंगा वाला, उससे अच्छा है कि आप आराम से घर पे इसे बना लें, क्योंकि अक्सर हमें किचन में इसकी ज़रूरत पड़ती रहती है। अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक एंड सब्सक्राइब कीजिएगा और दोस्तों में शेयर भी कर दीजिएगा। और अगर थोड़ा सा भी आपको फ़ायदा हुआ हुआ हो ना तो आप इसे एक लाइक भी कर दीजिएगा। दोस्तों मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।